News 18 India.
मेरे साथ तनुज खत्री हैं JMM के। देखिए, बीजेपी वाले तो वन नेशन वन इलेक्शन की बात कर रहे थे, लेकिन आप तो वन अलायंस और वन करप्शन की बात कर रहे हैं और ये आरोप बहुत बड़े हैं। 41 घंटे मुख्यमंत्री गायब रहे एक स्टेट के और 41 घंटे के बाद वो प्रकट हुए। क्या आपको ये सामान्य घटना दिखती है तनुज खत्री जी?
आवाज आपकी नहीं आ रही है।
क्या आपको लगता है कि वाकई करप्शन के मुद्दे पर, भ्रष्टाचार के मुद्दे पर इंडिया अलायंस को एक बड़ा नुकसान हो रहा है? आपकी पार्टी को तो हो ही रहा है। तनुज
देखिए अमी-, अमीश जी, देश को और भी कुछ जानने की जरूरत है। जिस तरीके से इन्होंने ज्ञान वर्धन करने का काम किया, उस तरीके से देश को यह भी मालूम है कि किस तरीके से एक राष्ट्रीय पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पैसा लेते हुए पकड़ाए थे, किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के नेता कहते थे कि पैसा खुदा नहीं और पर खुदा से कम भी नहीं, किस तरीके से गुजरात के एयरपोर्ट पर डिलीवरी होती है लेकिन उसकी कहीं चर्चा नहीं होती है, किस तरीके से लोगों के पैसों को, एलआईसी के पैसों को कुर्बान कर दिया जाता है अपने पूंजीपति मित्रों पर, उसकी कहीं चर्चा नहीं होती है।
जी।
बाईस हजार करोड़ रुपए का बजट आता है लेकिन कहीं खर्च नहीं होते हैं, उसकी कोई चर्चा नहीं होती है। किस तरीके से झारखंड के मिनरल्स को अपने पूंजीपतियों को बेचने की साजिश के तहत सरकार को गिराने की मंशा होती है, इसकी चर्चा होनी चाहिए। ये भी झारखंड पूछता है कि आपकी गंदी नजर है, आप, आपका लार टपकता है कि कैसे झारखंड मिल जाए आपको,
नहीं, आपने आपने सारी बातें बोली, आप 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 आपकी आपकी बातों में ऐसा नहीं है कि कोई तथ्य नहीं है, तथ्य होंगे आपकी बातों के अंदर, लेकिन मैं आपसे एक साफ बात पूछ रहा हूं।
और आप बात कर रहे हैं सुचिता की।
41 घंटे तक एक राज्य के, तनुज जी इत्मीनान से, तनुज जी 41 घंटे तक एक सूबे के मुख्यमंत्री गायब थे और वो अचानक रांची में पहुंच गए, अपना प्रोटोकॉल छोड़ के, अपनी सिक्योरिटी छोड़कर।
आवाज नहीं आ रही है मुझे, आवाज।
बताइए किससे भाग रहे थे?
अमीश जी, अमीश जी सबसे, सबसे पहले तो ये बात, इस चीज को जरूरत कि ये गायब शब्द, ये भगौड़ा शब्द, ये सब तो भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं, इनके पास है तड़ी पार, इनके पास है भगौड़े।
लगता है आपके साथ संपर्क नहीं हो पा रहा। बोलिए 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 तनुज जी बोलिए।
अरे राज्य के मुख्यमंत्री हैं, वो कहीं भी जा और आ सकते हैं, चाहे वो राजनीतिक कारण हो, चाहे वो व्यक्तिगत कारण हो।
तो छुपे क्यों थे 41 घंटे? तो 41 घंटे छुपे क्यों थे?
अरे गायब की क्या बात है, आज झारखंड में है, रांची में है।
आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता देते वो कहां थे।
नहीं, ये गायब की बात कहां से आ गई?
इकतालीस घंटे एक मुख्यमंत्री गायब रहता है और आप कह रहे हैं वो सामान्य बात है। इस देश में कब हुआ इससे पहले? आजादी के बाद से बाद से आज तक कभी नहीं हुआ कोई मुख्यमंत्री इकतालीस घंटे छुप के बैठा हो। हां, शिबू सोरेन जरूर 20-21 दिन गायब थे जब कोयला घोटाले का आरोप उन पर लगा था, तब मनमोहन सिंह ने बोला था कि अब तो पद छोड़ दीजिए आप आकर।
आवाज नहीं आ पा रही है आपकी।
वो जरूर हुआ था शिबू सोरेन के साथ, लेकिन उसके अलावा कोई और एग्जाम्पल नहीं है।
नहीं, ये गायब की बात कहां से आ गई? ये झूठा नैरेटिव चलाने की क्या जरूरत है?
hemant soren इकतालीस घंटे तक गायब थे एक मुख्यमंत्री।
ये झूठी नैरेटिव कहां से आ जाएगी? अरे कोई कहीं जा सकता है तो पूछिए देश के गृह मंत्री से, अगर मुख्यमंत्री दिल्ली में थे तो इनकी भी जिम्मेदारी है ना। अगर राज्य का मुख्यमंत्री अगर देश के राजधानी में है तो ये जिम्मेदारी केंद्रीय गृह मंत्रालय की भी बनती है, ये भी जवाब देना चाहिए इनको।
Sudhanshu Trivedi भाई, ये जिम्मेदारी आपकी है उनको प्रकट करवाना नहीं करवाना। Sudhanshu Trivedi, आप अपनी जिम्मेदारी से भाग रहे हैं क्या?
देखिए, मैं सारे दर्शकों से कह रहा हूं जो करोड़ों दर्शक देख रहे हैं, देश में जितने भी मुख्यमंत्री होते हैं और जो प्रधानमंत्री होते हैं और यहां तक कि जो केंद्रीय मंत्री होते हैं, उनका प्रतिदिन का मिनट टू मिनट का प्रोग्राम जारी होता है। आज दिनांक इतना, आज का कार्यक्रम ये, तो दिखा दीजिए दो दिन का आ, hemant soren जी का कार्यक्रम कि भाई ये यहां यहां थे। मतलब कार्यक्रम जारी करवाने का काम तो मुख्यमंत्री कार्यालय का है भाई, तो दोनों दिन का आप कार्यक्रम दिखा दीजिए, सारा विषय समाप्त हो जाएगा।
भारतीय जनता पार्टी से पूछ करके, भारतीय जनता पार्टी से पूछ करके जाएंगे क्या?
बस सिंपल सी बात है, ये एस्टैब्लिश प्रोटोकॉल है।
करके जाएंगे क्या?
और एक और बात बता दूं, जो लोग मंत्री नहीं भी हों, जिनकी सिक्योरिटी होती है, जेड सिक्योरिटी, वो सिक्योरिटी वालों का भी मूवमेंट का प्रोग्राम जारी होता है। तो वही बता दीजिए, आपको दोनों कैटेगरी के हिसाब से आपको बताना चाहिए था।
अरे तो आप बता देते ना, आपकी, आपको अगर इतनी चिंता हो रही है,
इत्मीनान से, तनुज, तनुज आराम से, इत्मीनान से।
नहीं इत्मीनान से मैं कह रहा हूं, उस वक्त आवाज नहीं आ पा रही थी।
अरे भाई,
<laughs> अरे तो केंद्रीय गृह मंत्रालय की जिम्मेदारी फिर बन जाती है अगर राज्य में नहीं है तो।
अरे भैया, अरे भैया, अरे भैया, तीन सौ पैंसठ दिन में तीन सौ तिरसठ दिन तो सीएम ऑफिस जारी करेगा और दो दिन का है केंद्र जारी करेगा। गजब का तर्क देते मेरे भाई।
तो आपको चिंता काहे हो रही है? अरे दिल्ली में थे तो क्या दिक्कत है? दिल्ली नहीं आपसे पूछ कर क्या?
अरे हमें कहा चिंता, हम तो कह रहे हैं, आप बताइए ना, चिंता उसको जो गायब है।
नहीं, नहीं, आपकी चिंता इतनी संवेदना है,
और मैं एक और बात कहना चाहता हूं, मैं देश के करोड़ों लोगों से कहना चाहता हूं, यदि hemant soren जी को पद छोड़ना पड़ा तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा कि किसी आदिवासी को, किसी योग्य और सक्षम आदिवासी को पद मिलेगा या केवल आदिवासियों को चूरन मिलेगा और परिवार के हाथ में सत्ता संपूर्ण मिलेगी।
ये बड़ा सवाल है,
अगर hemant soren जी को कुछ होता है तो ये भी साबित हो जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी का
वही जो लालू प्रसाद यादव जी ने किया था, कोई योग्य पिछड़ा नहीं, अपनी जाति में कोई
लेकिन बड़ी
क्या रवैया है।
योग्य यादव नहीं,
आप।
खबर आ रही है, hemant soren सात बजे जो मीटिंग ले रहे थे, hemant soren अपनी धर्मपत्नी को सत्ता सौंप सकते हैं, यानी मुख्यमंत्री कल्पना सोरेन हो सकती है।
सब कुछ मेरा।
सूत्रों के हवाले से खबर है, लेकिन अभी ऑफिशियल जानकारी नहीं है। इस समय की बहुत बड़ी खबर है।
hemant soren कल्पना सोरेन को सीएम बनाना चाहते हैं, यह इस समय की बड़ी खबर है। कल्पना सोरेन सीएम हो सकती हैं, यह बड़ी खबर है। Sudhanshu Trivedi, आपका पहला रिएक्शन इसके ऊपर। सूत्रों के हवाले से जानकारी आ रही है कि आज बैठक में मौजूद भी थी कल्पना सोरेन, जो हम तस्वीरें दिखा रहे हैं, मंत्रियों की बैठक में, गठबंधन की बैठक में कल्पना सोरेन बाकायदा मौजूद थी।
देखिए, अभी चूंकि अभी चूंकि
ना वो विधायक है, ना वो पार्टी की डिग्नेटरी है, इसलिए उनका वहां मौजूद रहना सवाल खड़े करता है। सुधांशु
देखिए, मैंने भी अभी आपके कार्यक्रम में बैठ के ये सुना है, इसलिए मेरे पास इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं है, परंतु यदि यह होता है तो समझ लीजिए गुरुजी अर्थात शिबू सोरेन जी से शुरू होकर पुत्र और पुत्र वधू तक यदि सिर्फ सत्ता जाती है तो समझ लीजिए कि आदिवासी स्वाभिमान की होली धू धू करके जलाना होगा।
जी, मैं रुक, रुक, तनुज खत्री बताइए, क्या आपको लगता है कि 41 घंटे गायब और अब खबर आ रही है कि कल्पना सोरेन मुख्यमंत्री हो सकती हैं, लगभग लगभग ये तय कर लिया गया है, क्या कहना चाहते हैं आप?
अब देश में कहीं जाने के लिए भारतीय जनता पार्टी से इजाजत लेनी होगी। ये गायब गायब क्या है? ये गायब गायब क्या है? ये जवाब देना चाहिए।
आप बताइए, गायब कहां थे?
झूठी नैरेटिव है ये गायब गायब। एक चुना हुआ मुख्यमंत्री है, उसको अपना अधिकार है कहीं जाने का। आप बीजेपी से पूछ करके जाएंगे क्या?
नहीं, अधिकार है, लेकिन छुपने का अधिकार
ये वही बात होगी अमित जी, सुनिए, ये वही बात है कि ये चाहते हैं भाजपा के लोग कि या तो, या तो भाजपा में आ जाओ, नहीं तो जेल चले जाओ। आप झारखंड डलने वाला नहीं है। आप टच करके दिखाइए, उसके बाद देखिए क्या होता है।
नहीं, नहीं, झारखंड की बात नहीं है, मुख्यमंत्री गायब थे।
आपको खदेड़ने का काम होगा झारखंड से।
आप इसको, आप इसको दूसरे, ओके Sudhanshu Trivedi 30 सेकंड में जवाब। वो कह रहे झारखंड झुकने वाला नहीं है और ये गायब गायब क्या है?
मेरे भाई भैया, मुख्यमंत्री को बिल्कुल अधिकार है कहीं भी जाने का, पर मुख्यमंत्री का कार्यक्रम जारी होता बता के जाते हैं भाई, क्यों नहीं दिखा रहे हैं आप दो दिन का वो कार्यक्रम?
अब सुधांशु आप बोलेंगे, तनुज जी आप शांत रहिए।
दिखा दीजिए, सारे अटकलों पे विराम लगा दीजिए। और मैं पुनः कह रहा हूं, आज आप बता दीजिए कि किसी झारखंड के योग्य व्यक्ति के हाथ में सत्ता आएगी या परिवार के हाथ में ही सत्ता रहेगी। वही जो लालू प्रसाद यादव जी का फार्मूला था, वही शिबू सोरेन जी का फार्मूला था, वही अभी रहेगा। यानी 21वीं सदी का युवा भी देखेगा कि केवल विरासत के आधार के ऊपर अनुभव योग्यता को ताक में रखकर सत्ता दी जाएगी।
यही कारण था।
और यही नीतीश कुमार जी बोले थे कर्पूरी ठाकुर जी के मान्यवर कर्पूरी ठाकुर जी को जब भारत रत्न दिया गया तो उन्होंने कहा था कर्पूरी ठाकुर जी पिछड़ों के मसीहा थे, वंचितों के मसीहा थे, वो अपने परिवार के किसी व्यक्ति को आगे नहीं बढ़ाए, उन्हीं को आदर्श मानकर हमने परिवार को आगे नहीं बढ़ाया, बाकी सब अपने परिवार को आगे बढ़ा दिए।
जी जी जी, यही नीतीश कुमार ने बोला था। सुनील यादव, बड़ी खबर, hemant soren की पत्नी है कल्पना सोरेन, प्रस्ताव लेके आ सकते हैं खुद hemant soren और कल्पना सोरेन को मुख्यमंत्री पद सौंपा जा सकता है।
ये नीतीश कुमार जी।
झारखंड से इस समय की बड़ी खबर है। 41 घंटे नदारत रहे थे मुख्यमंत्री, ये 41 घंटे गायब थे।
बकायदा गवर्नर ने भी पूछा था, बकायदा गुमशुदा के पोस्टर लगाए गए थे और अचानक आज नाटकीय ढंग से वो पहुंच जाते हैं रांची छुपते छुपाते हुए। ये इंटरेस्टिंग है अपने आप में, छुपते छुपाते हुए वो रांची पहुंच जाते हैं। वो कब रांची पहुंचे, कैसे रांची पहुंचे, इसका कोई कार्यक्रम सीएम कार्यालय ने जारी नहीं किया। और अब कल्पना सोरेन के हाथ में बागडोर सौंपी जा सकती है, लेकिन खबर यह है कि JMM के कुछ नेता इसके पक्ष में नहीं थे। क्या उनको राजी अब कर लिया गया है, वो बड़ी बात होगी। मेरे साथ सुनील यादव है। सुनील यादव, नीतीश कुमार ने जिस वजह से इंडिया अलायंस को छोड़ा उसमें एक प्रमुख मुद्दा परिवारवाद का था। आपने 16 सीट्स आज डिक्लेयर करी है, बीजेपी का आरोप है, एनडीए का आरोप है कि उसमें भी घोर परिवारवाद है और अब hemant soren कल्पना सोरेन को सीएम बना रहे हैं, ऐसा संभावनाएं दिख रही हैं जो अब उसमें भी परिवारवाद है। अब बताइए, इसीलिए इंडिया गठबंधन का समापन हो गया। सुनील, लगता है सुनील तक मेरी आवाज नहीं जा रही। मैं आ, राजीव रंजन जी का रुख करता हूं। राजीव रंजन जी, क्या यही सब कारण रहे आपको इंडिया अलायंस से बाहर आना पड़ा, जो इस समय हम घटनाक्रम देख रहे हैं बीतले 24 घंटे के अंदर?
देखिए अमित जी, आप देश की राजनीति की नब्ज पर आपकी पकड़ है और आपने पूरी जो पूरा का पूरा घटनाक्रम को आपने काफ़ी करीब से देखा है। आज इस बात को नकारा नहीं जा सकता है कि जिस समय नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी, उन्होंने देश के राजनीतिक दलों का आह्वान किया और नाम भले ही इंडिया का बाद में पड़ा हो, लेकिन एक देशव्यापी एक गठजोड़ बने, कांग्रेस समेत देश के तमाम राजनीतिक दल उसमें शामिल हों, ये परिकल्पना, ये सोच नीतीश कुमार जी की थी।
जी,
नीतीश कुमार जी के लिए सबसे बड़ी मुश्किल थी कांग्रेस का जो एक, कांग्रेस को लेकर के जो एक उदासीनता का भाव या एक जो दूरी है देश के तमाम क्षेत्रीय दलों में।
नेगेटिविटी थी कांग्रेस को लेकर जो
हाँ, नेगेटिविटी भी आप कह सकते हैं, वो थोड़ा एक्सट्रीम होगा, लेकिन आपका कहना सही है, अप्रोप्रिएट वर्ड है आपका। तो उन्होंने लेकिन एक मुश्किल लक्ष्य को साधने की कोशिश की और उसमें कामयाबी भी मिली। लेकिन जब पांच राज्यों के चुनाव को लेकर के कांग्रेस पूरी तरह से केवल उन राज्यों तक सिमट कर रह गई, उस समय नीतीश कुमार जी ने कहा था कि आपको इंडिया अलायंस की बैठकों के लिए भी वक्त निकालना चाहिए।
और देखिए, ये एक सोची समझी रणनीति थी। उन्हें यह एहसास था, उन्हें ऐसा लगता था कि वो इन पांच राज्यों में एक बड़ी जीत हासिल करेंगे और उसका मनोवैज्ञानिक दबाव वो देश के तमाम क्षेत्रीय दलों पर बनाएंगे जो उस गठबंधन के साथ, इंडिया गठबंधन के साथ हैं। वहाँ जहाँ उनका प्रभाव है वहाँ कुछ भी नहीं देंगे, लेकिन दूसरे दलों के प्रभाव के राज्यों में बड़ी से बड़ी संख्या में उन्हें सीटें मिल जाए और वो साढ़े तीन सौ सीटों से चार सौ सीटों के बीच लड़ सके, इस रोडमैप पर कांग्रेस का काम हो रहा था। और सीट शेयरिंग को लेकर कांग्रेस की उदासीनता भी इसीलिए थी कि बाद में जल्दबाजी में आनन फानन में जैसे वो चाहेंगे वैसे होंगे। और इसका असर क्या हुआ, केरल और बंगाल, त्रिपुरा में लेफ्ट पूरी तरह से समाप्त हो गया, लेकिन दो जगह वजूद उनका है, वैचारिक तौर पर उनका एक आधार है, और वहां कांग्रेस ने ऐसी परिस्थिति पैदा की कि वहां अलायंस नहीं हो। पंजाब में भगवंत सिंह मान ने बिल्कुल साफ-साफ कह दिया कि यहां अलायंस नहीं होगा। और टीएमसी आज भले ही अभिषेक बनर्जी जो बोल रहे हो, लेकिन बयालीस सीटों पर हम लड़ेंगे तो फिर जब बयालीस सीटें हैं तो अलायंस नहीं हुआ। ये जो स्थितियां थी वो कहीं ना कहीं शुभ संकेत तो इससे नहीं मिल रहे थे। और नीतीश कुमार जी की कई बार अनौपचारिक बातचीत भी इंडिया गठबंधन के नेताओं से हो रही थी और लब्बोलुबाब यही था।
जी जी। लेकिन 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 अब जो अब जो मे, मेरा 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 प्रश्न है, ये जो परिवारवाद की बात नीतीश जी ने करी थी कर्पूरी ठाकुर जी के कार्यक्रम में, और अब हम परिवारवाद की एक अलग बेला देख रहे हैं आपके पड़ोसी राज्य झारखंड के अंदर, क्या कहना चाहते हैं? दस सेकंड राजीव जी।
देखिए, गठबंधन जब भी बनते हैं उसमें कई तरह के समझौते होते हैं, उसमें परिवारवादी दल दोनों अलायंसेज में यह अस्वाभाविक नहीं है, लेकिन यह एक स्वस्थ स्थिति लोकतंत्र के लिए नहीं है। नीतीश कुमार जी ने उस समय किसी को नसीहत नहीं दी थी। नीतीश कुमार जी ने एक सच बयान किया कि उन्होंने कर्पूरी जी की जीवन शैली को आत्मसात किया और खुद को उसी रास्ते पर ले जाने का प्रयास किया।
जी।
और मैं समझता हूं इसका निहितार्थ समझने वाले लोग समझ सकते हैं। ये एक विकृति है और इस विकृति का समाधान जनता ढूंढती है।
लेकिन लेकिन आज राहुल गांधी राहुल गांधी जी कह रहे थे कि दब गए नीतीश कुमार, उस पर आप क्या प्रतिक्रिया करना चाहते हैं? क्योंकि राहुल गांधी ने खुद यह बात बोली कि दब गए नीतीश कुमार।
देखिए, एक नेता तभी दबता है जब उस पर भ्रष्टाचार के आरोप हों या वो विरासत, उत्तराधिकार, परिवार, इस तरह का कोई स्वार्थ उसके पास हो। नीतीश कुमार जी के फैसले बिहार की चौदह करोड़ जनता के लिए रहे हैं।